पढ़ रहे थे अभी तक हमने linear equation को solve करना सीखा है reduce करना सीखा है ठीक है x या y या variables की values निकालना सीखा है लेकिन इस वाले worksheet में हम word problem होगी word problem को पहले हमें linear equation में change करना है फिर उस linear equation को solve करना है उसके बाद जो question में पूछा गया है question उसका answer देना यानि कि variable की value निकालनी है यानि कि इसमें आपको दो काम करने होंगे आपको equation भी खुद बनानी है और solve भी खुद करना है यानि कि word problem को पढ़ कर चलिए इतना आपको समझ आ गया होगा तो आगे चलते हैं आप सही बच्चे वक्षीट के साथ बने रहे बहुत ही अठी तरीके से बारिकी से वक्षीट समझाई जाएगी कि प्लीज कोई बच्चा skip करने की कोशिश ना करें चलिए आगे चलते हैं पहले यहां पर देखिए आप लोग conversation conversation और महिमा और श्वेता ये दो लड़किया हैं महिमा और श्वेता नाम की इन दोनों के बीच में जो बातचीत हो रही है वो हम पहले पढ़ते हैं कि क्या बाते हो रही है अगर आप लोग बहुत ध्यान से इस worksheet को समझेंगे तो आपको आपका interest भी इस worksheet के अंदर बना रहेगा लेकिन सीधा आप skip करकी अगर question answer की तरह पहुँच जाते हैं तो ये आप अपना ही नुकसान कर रहे हैं क्योंकि आपकी basic knowledge नहीं बन पाएगी तो महिमा आख श्वेता महिमा श्वेता से उसकी उमर पूछती है श्वेता टोल दाट हर श्वेता कहती कि उसकी एज और उसके भाई की एज consecutive even numbers है और जिनका सम जो है 30 है जिनका सम 30 है तो क्या तुम guess कर सकते हो कि मेरी और मेरे भाई की उमर क्या है तो ये इनके बीचे बा ताकर श्वेता ने डाइरेक्लि अपनी उमर ना बता कर घुमा फिरा कर उसको बता दिया कि भाई मेरे भाई की और मेरी उमर जो है इवन कंसी क्यूटिव नंबर्स है और उन दुनों का सम थर्टी है तो तुम खुद किस कर लो तो इसका मतलब पहले तो हमें ये चीज़े समझनी होगी कि consecutive numbers क्या होते हैं और even consecutive numbers क्या होते हैं जब तक आपको ये नहीं पता होगा तो आप आगे कुछ नहीं कर सकते हैं तो से फ़ीज़ तो consecutive numbers बटा वो होते हैं जो लगाता राते हैं ठीकि 1 के बाद 2 आएगा, ठीक है 2 के बाद 3 आएगा, 3 के बाद 4 आएगा, अगर आपसे पूछा जाए कि 15 का consecutive नंबर क्या है तो आपको 16 बोलना यानि कि उसका अगला नंबर होता है, consecutive का मतलब यह होता है, लेकिन अगर आगया है consecutive even numbers, consecutive even numbers का मतलब होता है, कि 2 के बाद जो है, आता तो 3 है, consecutive number लेकिन even लेना है, तो हमें 3 ना लेकर उसके तुरंद बाद का even number लेना है, 4, 4 के बाद even consecutive numbers जो है 6 है और 6 के बाद 8 है और 8 के बाद 10 है और इस तरह से यह chain चलती जाती है तो आशा करती हूँ आप लोगो consecutive even numbers समझा रही होंगे तो आए चलते हैं अपनी question examples की तरफ यह देखे यहां पर example दिखाया गया है जो उसने श्वेता ने जो बताया था तो उसके हिसाब से महिमा ने जो guess लगाया वो यह लगाया उसने सोचा कि अगर 10 प्लस 2 करें तो भी 30 आएगा तो लेकिन वो सोचती है कि उसने यह भी कहा है कि 2 consecutive even numbers होंगे तो क्या आप बता सकते हैं 10 और 20 के consecutive है बिलकुल नहीं क्योंकि 10 और 20 के बीच में 10 नमबर का अंतर आ रहा है और हमने consecutive का मतलब क्या कहा था कि उनमें कोई अंतर नहीं होना चाहिए even में एक difference हो सकता है even consecutive numbers है बट अगर सिर्फ consecutive numbers कहेंगे तो कोई difference नहीं होगा उसे तरीके से उसने second guess ये लगाया है कि 10, 18 और 12 जो है वो उससे भी 30 आता है sum लेकिन अगें वही problem है कि 18 और 12 even numbers तो हैं लेकिन ये consecutive नहीं है 18 के बाद 20 आना चाहिए था अगर वो 12 ले रही तो 12 के बाद 14 आना चाहिए था consecutive even numbers होने चाहिए थे तो इसके हिसाब से जो ये guess कर रही थी तो वो तो calculation बिल्कुल गलत बैठ रही थी तो यहाँ पर teacher ने help करी उसकी उमर जानने के लिए तो उसने क्या करा ये इसका question है पापी में उतार लेना और ये इसका solution है यहाँ पर ये answer है पहले उसने age जो teacher है उन्होंने श्वेता की age को मांग गया 2x आप कुछ बच्चे कहेंगे कि मैडम सिर्फ x या y या फिर z क्यों नहीं माना इसके आगे हमने 2 लगाया 2 क्यों लगा दिया है तो बटा 2 लगाएंगे तब ही तो वो even number बनेगा ना आप खुद देखी अगर x y z लगाते हैं तो उसका answer 3 भी आ सकता है 5 भी आ सकता है 7 लेकिन ये even numbers तो नहीं है तो कोई भी answer आएगा उसको even होने के लिए 2 लगाना जरूरी हो जाता है इसलिए हम ये मान के चलेंगे कि श्वेता की जो age है वो है 2x ठीक है हम ये मान के चल रहे हैं कि उसकी age 2x है तो उसके भाई की 2x प्लस 2 है अब कुछ बच्चे कहेंगे कि 2x प्लस 2 क्यों यहां पर 2 आपने add क्यों करा क्योंकि बटा 2 add करेंगे तब ही तो वो एक और even number बनेगा जैसे कि 2x है मान लो x की value अगर 1 आती है 2 2 हो गया ठीक है और अगर 2x प्लस 1 करेंगे प्लस 1 करेंगे आपके हिसा इतना आपको समझ आ गया होगा तो आके चलते हैं यहां पर देखिए अब यह हमारे पास दो equation आगी दो जो हमारे पास यह numbers आगी एक 2x है और उसके भाई की 2x प्लस 2 है आप 80 क्यों लिखा हो है इसका मतलब होता है according to question इसका मतलब होता है according to question ठीक है याने कि question के अनुसार ह जो समय 30 है याने कि इसकी उमर प्लस इसकी उमर 2x प्लस 2x प्लस 2 इन दोनों की उमर का जो समय वो है 30 ठीक है तो इसके आगे इनोंने solve करा है कि 2x 2x क्या होगा है 4x प्लस 2 इक्वल टो 30 फिर इट इंप्लाइस देट कि 4x यह जब बिटा इसका sign होता है ना इसका कहलो या य इसकी वैल्यू इस तहर से 7 निकल गी अगर श्वेता की उमर अभी हमाँ पास x की वैल्यू आई है लेकिन श्वेता की उमर तो 2x है यानि कि जहां जहां x होगा वहां वहां हमें 7 रखना है तो 2 7s are 14 यानि कि श्वेता की उमर हो गई 14 जो कि हमें निकाल ली थी यह हो गया उसी तरह से आपका जो एक्जांपल ये वाला दिया हुआ है एक्जांपल 1 ठीक है ये देख लेते हैं बिटा यहां पर इन्होंने कहा है अगर आप देखेंगे प्रवीन है रुपीज वानेटी प्रवीन के पास में 180 रुपीज है उसके पीगी बैंक में गुल्लक में ठीक है दो नमबर आफ कोईन जब दो रुपे के सिक्के है वो पांच रुपे के सिक्के से डबल है फाइंड नमबर आफ कोईन्स तो पता लगाता है कि दो दो कि और पांच पांच रुपे के सिक्के कितने हैं पीगी बैंक में याने कि दो दो के सिक्के कितने सारे हैं और को मान लिया कि S है अब कोछे कहेंगे इस को इसलीड को पाउटसरी ने करेंगे कि पूदह तो दो-दो के सिक्क्य आगे 2S और इसके आगे S अब हम according to question चलेंगे अब देखो question में कहा गया है कि दो-दो के जो सिक्क्य यादिन कि 2 rupees 2 coins of 2 are double of the number of coins of 5 ठीक है यहाँ पे बिटा थोड़ी सी यहाँ पर equation I think देखिया यहाँ पर देखिया अब उसने क्या कहा है कि जो दो-दो के rupees 2 coins rupees 2 coins are double of the number of 5 rupees coin ठीक है तो पहले यह जो है पहले total कर लेते हैं total कितने हो गए total बिटा कितने हो जाएंगे यह आप की हो जाएंगे 5S ठीक है यह पांच-पांच के सिक्के इतने हो गए और जो यह है दो-दो के सिक्के वो दुगने है ठीक है वो हो जाएंगे आपके यह दो-दो के सिक्के हो गए 5S और यह total amount आपका यह है यहाँ पर थोड़ा सा बच्चे को problem हो रही होगी मैं दुबारा समझा देती हूँ यहाँ से आप लोग देखिए यहाँ तक आप लोगों को यह clear हो गया हो गिए पांच-पांच जो रुपे के कोईन है वो S मान लिए दो-दो के 2S मान लिए क्यूंकि उन्हेंने कहा है कि दो रुपे की जो कोईन है सिक्के है वो पांच-पांच वाले कोईन से double है ठीक है अब question का according चलते है हमें पहले पता लगाना है कि पांच के सिक्के कितने हो गए जो पांच-पांच रुपे की कोईन है वो कितने हो जाएंगे बटा 5S हो जाएंगे और दो-दो रुपे की कोईन कितने हो जाएंगे 2S हो जाएंगे ठीक है यह हो गया 2 into 2S हो जाएगा यहाँ पर 2 into 2S क्यों आया बहुत बच्चा आप बुच्चेंगे कि यह कैसे आगे और 5S कैसे आगे बटा देखो जब हम यह चीज करते हैं आप देखिए 5 Rs.क कोईन जो है 5 Rs.क की कोईन जो है S है तो टोट़ पांच पांच वाले जो स्ख्चे उनको मिला के अमाउंट कितना बनेगा 5 into S बनेगा ना टोटल अमाउंट 5 Rs.क से ठीक है उसी आप से 2, 2 की जो सिक्चे है जब हम 2S से करेंगे तब ही तो हमारा टोटल अमांट बनेगा दोदू कोईन का जो की 4S है ठीक है इसलिए यहां पर यहां पर यहां पर आपका जाएगा 5S और टोटू जा 4, 9S आ गया इसको solve करेंगे तो S की value आजाएगी तो हम पता क्या लगां था कि 5S के सिक्के और 2-2 के सिक्के कितने हैं तो जहां जहां ऐसा है वहां पर S की value रख तो यह तो हो गए आपके 20 और यह हो जाएगा आपके 20, 40 ठीक है बेटा चलिए आशा करते हैं आप लोगों को यह worksheet समझ आ ग आपको अच्छी समझ में आ जाएगा आगे हम चलते हैं अपनी exercise की तरफ यह देखिए बटा यह आपकी है exercise के दो question है यह देखिए वीना took an objective type examination एक objective type examination objective type की आप टिक टिक लगाने वाला जैसे आपका class test हो था टिक टिक लगाने वाला उसको कहते हैं तो उसने 50 question आए थे तो यह बताना है question which has correct answer उसने कितने सवालों के जवाब सही दिये और कितने सवालों की जवाब उसने गलत दिये हमें ही यह बताना है तो यहाँ पर इसका answer यहाँ से शुरू है वो question है यह answer है तो मानलों की correct answer उसने J दिये M, X, Y, Z कुछ ही मान सकते हैं ठीक है इनकरक्ट कितने हो जाएंगे अगर उसने J दिये है सही जवाब total question थे कितने 50, 50 में से J सही दिये तो 50 में से J माइनस करेंगे तभी तो incorrect answer आएगा गलत जो जवाब आएगा वो इतना आजाएगा ठीक है इतना आजाएगा अब सही जवाब पे कितने marks मिल रहे थी 4 तो यहाँ पे लिग दिया 4 J प्लस गलत पे कितना मिल रहा है एक नंबर question बना दिया है यहाँ से J की हमें value निकालनी है तो J की value निकालेंगे देखें कैसे निकालेंगे पेटा देखें अब यहाँ पर वैसा तो यह question सभी कर लेंगे आसानी से यह हो गया 50 माइनस J और यह हो गया आपका 80 ठीक है और यह 4 J में से 1 J गया तो 3 J plus 50 equal to 80 अब 3 J यहीं रहेगा पेटा 80 minus 50 कितना हो जाएगा 30 और J equal to कितना हो जाएगा 30 divided by 3 equal to 10 तो सही जवाब कितने हो गई आपके 10 यानि कि उसने 50 में से 10 के तो जवाब सही दिये थे और 40 के उसने गलत जवाब दे दिये है ना क्योंकि 50 minus J यानि कि 10 minus करेंगे तो 40 आएगा तो यह इसके answer आजाएगा इस तरह से ठीक है आशा करते हैं आपको इस समझा क्या होगा तो आगे एपने next question की तरफ चलते हैं यह देखिए यह वाला question देखिए यह सारी questions बहुत important है और बहुत अच्छे से समझ लेना क्योंकि यह आपक अभी 8 class में हो 8 class में ही बहुत अच्छे से इन सब questions को what problems को समझ लीजिए ठीक है अब आगे चलते हैं the sum of two consecutive numbers अब उपर पढ़ा था consecutive numbers के आते हैं जो एक के बाद देख आते हैं ठीक है which was divisible यहा condition दे दिया है कि हमें कोई भी नहीं लेना ऐसे consecutive numbers लेने जो की 7 से divisible होंगे ब दूसरे को X plus 7 मानना है क्यों क्योंकि divisible by 7 का मतलब होता है कि उसमें वो टेवल जो है 7 से कटेगा जो भी हम नंबर ले रहे हैं वो 7 से कटेगा तो यानि कि एक तरह से सिंपल भाशे में समझाया जाए तो हमें ऐसे numbers consecutive numbers लेने हैं जो कि 7 के tables में आ रहे हैं 7 के tables में आने के ल जोड़ेगा इस तरह से तो इसलिए उन्होंने पहला X मानना दूसरे में साथ जोड़ दिया क्योंकि टेबल होने वाली है 7 की ठीक है अब देखो यहां पर according to question क्या करा कि दोनों को जोड़कर उन्हें का sum sum मतलब दोनों का योग कितना है 343 इसका और इसका plus करके कितना आग 343 ठीक है अब यहां पर 2X रहेगा और 343 में से माइनस कर देंगे 7 तो यह आपका आजाएगा बिटा 2X यहीं और 7 माइनस करो कितना जाएगा 13 में से 7 गए बोलो कितना 6 और यहां पर आजाएगा 3 और यहां पर आजाएगा 3 ठीक है और X यहां इसको काटो यानि की 3 3 6 के न तो काटने पर बिटा क्या आएगा काटने पर आएगा 212, 2612, 2816, कितना आएगा 168, यानि कि पहला नंबर होगा 168, तो उसमें 7 और जोड़ दो, तो कितना आजाएगा 175, ठेक है, इस तरह से ये question solve होगा, तो आशा करती हूँ कि आपनों को ये बहुत अच्छे से worksheet समझ आ गई होगी, तो इस worksheet को आप लोग कीजिए, और बहुत अच्छे से कीजिए, अगर concentration करके, फिर से अगर समझ नहीं आया तो आप वीडियो को pause करके, दुबारा देख सकते हैं, दुबारा कर सकते हैं, समझ ली of Ipshu Academy and till next week and next worksheet, good bye.